अमेरिका के पूर्व राश्ट्रोपती पर हमला बता दे आपको डॉनल्ड ट्रॉम्प की रैली में गोलियां चली अमेरिका के पैंसिल्वेनिया की रैली में गोली चली है और आपको बता दे कि डॉनल्ड ट्रॉम्प के चेहरे पर खुन का निशान भी दिखा है डॉनल्ड को स्पताल में भठी करा गया है और कहा जा रहा है कि कान को टक्ष करते हुए गोली लगी है और कान से कुल भी बहता हुआ नजर आया है अमेरिका की पूर्व राश्रोपती पर हमला बता दें आपको डॉनल्ड ट्रम्प की रैली में गोलियां चली अमेरिका के पैंसिलिवेनिया की रैली में गोली चलने की खबर सामने आई डॉनल्ड ट्रम्प के चहरे पर खून के निशान भी देखे गए कान को छूते वे गोली जो है वो निकल गई और आपको बता दें कि कान से खून भी वहता हुआ दिखाई दिया है तो सुरक्षा में ये बड़ी चूक की खबर डॉनल्ड ट्रम्प को अस्पताल में भरती करा दिया गया है पूर्वर राष्ट्रोपती पर हमला अमेरिका की पूर्वर राष्ट्रोपती डॉनल्ड ट्रम्प के चहरे पर खून के निशान भी देखे गए देख सकते हैं आप यहां भारी संख्या में यहां पर लोग इखटा हुए थे और इसी दोरान गोली चली सुरक्षा में यह बड़ी चूक और बतादे डॉनल्ड ट्रम्प के चेहरे से खून के निशान भी देखे गए कान के पास खून बहतावा दिखाए दिया गोली जो है कान को शूते वे निकल गई हलाकि बाल बाल बच गए डॉनल्ड ट्रम्प को और यह जो निशाना डॉनल्ड ट्रम्प की ओर ही था लेकिन बाल बाल बच गए हैं डॉनल्ड ट्रम्प बतादे आपको रैली में गोली चलने की खबर सामने आई पैंसिलिवेनिया की रेली में गोल ही चलाई गई